हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं komdi puff sleeves. तो ये लाइनिंग है और यहाँ पर हमने कपड़ा का फोर लेयर में लिया है। देखिए ये खुले की साइड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो कपड़े की हमने लंबाई ली है वो हमने दस इंच ली है, ठीक है। हमारे पास इतनी ही कपड़ा था बाजू के लिए। अगर आप थोड़ी सी लंबी बाजू पहनना चाहें तो लंबी बनाएं। तो इस तरीके से हमारा चौड़ाई में ग्यारह इंच है और खुले की साइड से हमें चार इंच पे मार्क करना है, ठीक है। जैसे नॉर्मली हम ढाई या तीन इंच पे करते तो ये हमें चार इंच पे करना होता है और इसमें शेप डालनी है। तो यहाँ पर देखिए हमने शेप डाल ली है। यहाँ से बिल्कुल हल्का सा कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक सार करना है यहाँ से कपड़े को, ठीक है। और जैसे हमने मार्क डाला है उसी तरीके से इसे कट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इसको कट कर दिया है, यहाँ से भी हमें एक सार कर लेना है। अब हमें खुले की साइड से नापना है, ठीक है। तो जो भी आपकी बाजू का मेजरमेंट है उतना लें बॉटम। तो हमारा फाइव इंच है, यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो सेवन इंच पे मार्क करेंगे, ठीक है। आपका जो भी है उससे दो इंच एक्स्ट्रा रखें यहाँ पर और मार्क करें। तो यहाँ पर बचा हुआ कपड़ा है हमारा तीन इंच, तीन से चार इंच कपड़ा इस तरीके से रखें जितने भी आपको बनानी है। और ऊपर की तरफ पाँच इंच पे मार्क करना है, ठीक है। तो इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे और इसे कट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे कट कर दिया है, दोनों बाजू को हमें एक साथ कट करना है। तो अब उल्टी तरफ रखेंगे इसे इस तरीके से करके, सीधी साइड अंदर की तरफ है। तो यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है, बिल्कुल बराबर करते हुए यहाँ पर सिलाई लगानी है। जैसे हमने मार्क डाला उसी तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब इसके बीच सेंटर में एक कट लगा लेंगे यहाँ पर, ठीक है। ये कट लगा लिया है हमने बीच सेंटर में। अब इस बाजू को खोल के रखना है, सीधी तरफ से इस तरीके से आएगी। और यहाँ पर देखिए इस बीच सेंटर को इस सिलाई से मिलाना है। और जो इधर का कपड़ा है उसकी प्लेटें हमें इधर की साइड डाल लेनी है और जो इधर का कपड़ा है उसकी प्लेटें इधर की साइड। तो दो दो तीन तीन प्लेटें आएंगी इसमें। इस तरीके से यहाँ पर पिनअप कर देंगे।
तो यहाँ पर देखिए पिन से सिक्योर कर दिया है। दूसरी तरफ भी इसी तरीके से प्लेटें लगा के उसे भी पिन से सिक्योर कर देंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को जोड़ दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो यहाँ पर देखिए पिनअप कर लिया, इसमें डबल सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि ये प्लेटें ना निकलें। तो यहाँ पर देखिए हमने सिलाई लगा ली है और इसमें अब हमें लाइनिंग लगाना है। पिन को निकाल दिया है। तो अब यहाँ पर देखिए बिल्कुल बॉटम पे बराबर करके लाइनिंग को रखना है और लाइनिंग हमने छः इंच चौड़ा लिया है तो हमारा ये फोल्ड हो जाएगा तो पाँच इंच रह जाएगा। तो यहाँ पर बिल्कुल बराबर सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब इसको पलट के और इसके ऊपर भी हमें सिलाई लगानी है ताकि ये अंदर की तरफ अच्छे से पलट जाए। तो यहाँ पर देखिए सिलाई लगा ली है। अब इसको हमें अंदर की तरफ पलटना है इस तरीके से, ठीक है। जितना कपड़ा ऊपर से आप फोल्ड करना चाहें उतना फोल्ड करें, लेकिन जो सिलाई आई हुई है उसके ऊपर ज़रूर लें इसको यहाँ पर, ठीक है। जो प्लेटें हमने सिलाई से दबाई हैं तो उसके मेल में रही है सिलाई। तो यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे इसमें। आप चाहें तो हाथ से तुरपाई कर सकती हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने सिलाई लगा ली है और ये अच्छे से बिल्कुल लग के आ गया है। और यहाँ पर देखिए एक सिलाई यहाँ पर हाथ से तुरपाई करें और या फिर ऐसे ही रखें और एक सिलाई यहाँ पर लगा लेंगे। आप चाहे तो इन दोनों सिलाई के ऊपर लेस लगा सकते हो, जो गोटा होता है पतला वाला वो भी लगा सकते हो इसके ऊपर। तो यहाँ पर देखिए नीचे भी हमने सिलाई लगा ली है। अब इन प्लेटों को हमें इसी तरीके से सेट करना है जैसे नीचे से इनकी शेप आई है और इनके ऊपर सिलाई लगानी है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, लाइक का कोई पैसा नहीं लगता है।
तो जिस तरीके से इनकी शेप है, उसी तरीके से हमें इनमें सिलाई लगानी है, इस चीज़ का ध्यान रहे। तो यहाँ पर देखिए सिलाई हमने लगा ली है और ये थोड़ा सा ऊंचा नीचा कपड़ा है, वहाँ से एक सार कर लिया। तो यहाँ पर कुछ बटन लिए हैं हमने, तो यहाँ पर इन बटन को लगाना है। तो सुई में धागा डाल लिया है, नीचे की तरफ से निकालना है सुई को, यहाँ पर इसे सेट करना है बटन को। तो धागा हमने फोर लेयर में डाला है और अच्छे से इसे पक्का कर लेंगे। और धागे को बार बार कट नहीं करना है, नीचे की तरफ निकालेंगे। यहाँ पर देखिए इसको लगा लिया है, फंदे वाली गांठ लगा देंगे। और जितनी दूरी पे आप लगाना चाहें दूसरा बटन, उतनी दूरी पर धागे को ज़्यादा टाइट ना खींचें, सुई को इसी तरीके से निकाल के लगा दें। तो यहाँ पर देखिए हम ये चार बटन लगा के कंप्लीट करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए हमने बटन लगा लिए हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे लगाने के लिए हमें एक टसन बनाना है। तो यहाँ पर हमने माचिस ली है और इसके ऊपर जितना बना आपको टसन बनाना है उतने टाइम इसे लपेट लें। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे लपेट लिया और इसमें इस तरीके से सुई धागे से अच्छे से इसे बांध लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन से चार बार निकाल के अच्छे से टाइट बांध देंगे और दूसरी तरफ से इसे कट करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पर इसे इकसार कर लेंगे जितना बड़ा आप बनाना चाहें, और इसको यहाँ पर इस तरीके से लपेट के टाइट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने इसे लपेट लिया और इसमें सुई धागे से अच्छे से सेट कर देंगे ताकि ये खुले ना। तो यहाँ पर देखिए खींच के इसे हमने अच्छे से टाइट कर लिया। फंदे वाली गांठ लगा लेंगे दो से तीन। तो धागे को हमें कट कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए जो हमने इसमें सुई लगाई हुई है, इसी से हमें इस धागे से इसमें इसको लगा के कंप्लीट करना है। तो इस तरीके से आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है ये बाजू।
तो अच्छे से इसे लगा के कंप्लीट करेंगे। सेम तरीके से हमें दूसरी वाली बाजू को भी बनाना है। तो यहाँ पर देखिए पूरी बाजू बनके ये कंप्लीट है। कितने अच्छा इसका लुक आया है और इसमें सिलाई लगा ली है। तो इस तरीके से करके यहाँ पर इसकी सिलाई लगाएंगे, जो लास्ट फिटिंग वाली सिलाई होती है। जितना बॉटम आप रखना चाहें उस हिसाब से रख के इसमें सिलाई लगा दें। तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से ये बाजू बनाई है, ये हमने आपको बता दिया है। इसे सीधा कर लेंगे। इसका लुक बहुत ही प्यारा आया है। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू।